What is cardiac cycle. तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Cardiac cycle. Cardiac cycle, तो Cardiac cycle में हमें सबसे पहले ये समझना है कि Cardiac cycle का हो-, मतलब हो, होता क्या है। अ-, अब हमें पता है कि हमारा जो हार्ट है वो 72 टाइम्स बीट करता है। अगर हम एवरेज बात करें, नॉर्मल केस में एवरेज हार्ट बीट की बात करें तो कितने टाइम बीट होता है, 72 टाइम्स, ठीक है। अच्छा, अब आप देखिए, all the events, all the events which are happening during one beat, ठीक है, जब हमारा जो हार्ट है एक बार बीट करता है तो उसमें ज-, उस समय हमारे हार्ट में जितने चेंजेस आते हैं उसी को हम लोग कहते हैं Cardiac cycle. अब आप समझोगे कि अब फिर से इसको ध्यान देना, all the events, all the events which are happening during the, during one beat, ठीक है, during one beat we can say कि एक बीट के दौरान हमारे हार्ट के चारों चैम्बर में जितनी भी चेंजेस आने जा रहे हैं उसको हम कहते हैं Cardiac cycle. और Cardiac cycle, ये एक Cardiac cycle का जो ड्यूरेशन होता है वो होता है 0.8 सेकेंड। डिफिनीशन मैं दो बार बोल चुकी हूँ, आप इसको नोट करते रहना। All the events which are happening in all the chambers of, uh, of the heart during one beat, that is the cardiac cycle. और Cardiac cycle कितना है, 0.8 सेकेंड का। इसको आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, हार्ट बीट पर मिनट, ठीक है ना, हार्ट, अ, बीट पर मिनट मतलब ये क्या हो जाएगा आपका 72 बाई 60, ऐसे करेंगे आप तो शायद आ जाएगा 0.8 या 6, इसका sorry, it is the reverse of the heart rate, reverse of heart rate, reverse of heart rate करेंगे आप, रिवर्स ऑफ हार्ट रेट। तो हार्ट रेट क्या है, देखिए हार्ट रेट क्या है, heart beat per minute, heart beat per minute. तो हार्ट बीट पर मिनट का रिवर्स करेंगे आप, क्योंकि ये 72 बाई 60 हो जाएगा, इसका रिवर्स करेंगे तो 60 बाई 72 हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा 0.8 सेकेंड। मतलब, मतलब 0.8 सेकेंड में, 0.8 सेकेंड में एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, एट्रिया रिलैक्स कर रही है, वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, वेंट्रिकल रिलैक्स करती है। मतलब सारे के सारे जो इवेंट हैं वो 0.8 सेकेंड में चारों चैम्बर में वो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है। तो चलिए देखिए Cardiac cycle का ड्यूरेशन कितना है, 0.8 सेकेंड है। 0.8 सेकेंड में क्या-क्या होने जा रहा है, इसमें दो इवेंट आएंगे। पहला आएगा हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन, और दूसरा आएगा रिलैक्सेशन। कॉन्ट्रैक्शन को हम रिलैक्सेशन, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन को हम लोग कहते हैं सिस्टोल, क्या कहते हैं, सिस्टोल, और रिलैक्सेशन को कहते हैं डायस्टोल।
हार्ट सिस्टोल और कॉन्ट्रैक्शन को हम लोग एक और नाम देते हैं डीपोलराइजेशन, डीपोलराइजेशन और डायस्टोल को कहते हैं रिपोलराइजेशन। क्या कहते हैं? रिपोलराइजेशन। तो अब आप ध्यान देना, कॉन्ट्रैक्ट करना सिस्टोल, रिलैक्स करना डायस्टोल, डीपोलराइजेशन और रिपोलराइजेशन। अब देखिए एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन मिला के, रिलैक्सेशन मिला के आता है 0.8 सेकेंड। मतलब 0.8 सेकेंड में एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट भी कर जाती है, एट्रिया रिलैक्स भी कर जाती है। वही चीज़ है, उसी 0.8 सेकेंड में वेंट्रिकल सिस्टोल भी होता है, वेंट्रिकल डायस्टोल भी होता है। ये भी 0.8 सेकेंड का होता है, ठीक है। एट्रिया का जो, एट्रिया का जो कॉन्ट्रैक्शन टाइम है वो केवल 0.1 सेकेंड का होता है और इसका रिलैक्सेशन टाइम 0.7 सेकेंड का होता है। वेंट्रिकल का जो सिस्टोल है, कॉन्ट्रैक्शन है, वो 0.3 सेकेंड का होता है और वेंट्रिकल का डायस्टोल 0.5 सेकेंड का। बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन आया है, इतना तो आप जानते रहिए कैसे होता है, क्या होता है, ये हम अभी देखेंगे, ठीक है। तो इसी में, इसी 0.8 सेकेंड में एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट, एट्रिया रिलैक्स है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट, वेंट्रिकल रिलैक्स, और चारे, चारों चैम्बर भी रिलैक्स करते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं joint diastole. Joint diastole, joint diastole 0.4 second का होता है। सब अलग अलग मत काउंट करना, उसी 0.8 सेकेंड में होने जा रहा है। तो what is the cardiac cycle, जो कि एक बीट के दौरान हार्ट के चारों चैम्बर में जो भी चेंजेस आने जा रहे हैं, मतलब 0.8 सेकेंड के अंदर, 0.8 सेकेंड में, उसको हम लोग क्या कहते हैं, Cardiac cycle कहते हैं। तो चलिए सबसे पहले, सबसे पहले क्या है, एट्रियल सिस्टोल। ध्यान से इसको समझना है, एट्रियल सिस्टोल। अब आप इमेजिन करिए, एट्रियल सिस्टोल का मतलब जैसे हमारे पास ये एट्रिया है, ठीक है, मैं बना रही हूँ और ध्यान से आपको देखना है इसको। ये है हार्ट के चारों चैम्बर, ठीक है, हार्ट के चारों चैम्बर। ये है right auricle, right ventricle, left auricle, left ventricle. अच्छा मान लीजिए ब्लड यहाँ पे है, ब्लड कहाँ से आया, राइट, राइट आरिकल में, और ये लेफ्ट आरिकल है। राइट आरिकल में ब्लड बॉडी पार्ट से है, लेफ्ट आरिकल में ब्लड कहाँ से आया है, लंग से आया है। तो यहाँ पे ऑक्सीजनेटेड ब्लड है और यहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। अब ये जब ब्लड, जैसे ही ब्लड आरिकल में आ गया तो क्या होगा, जहाँ जहाँ से ब्लड आया है, जिस जिस भी वेन से, उसकी ओपनिंग क्लोज होनी चाहिए, नहीं तो क्या होगा, जब ब्लड, जब ब्लड आया आरिकल में तो आरिकल का प्रेशर बढ़ा ना, ठीक है, ब्लड प्रेशर वहाँ पे बढ़ा, तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी मसल कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू कर देगी, उसकी वॉल की मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी। जब वॉल की मसल, आरिकल की वॉल की मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो मुझे एक बात बताइए, जब और एक प्रेशर क्रिएट होगा, ऑरिकल इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट करेगी। मेरी बात ध्यान से समझना एक चीज़, जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्शन का मतलब ये है कि ब्लड वहाँ से दूर चला जाता है, रिलैक्सेशन का मतलब वहाँ पे ब्लड आना, कॉन्ट्रैक्शन का मतलब ब्लड वहाँ से निकल जाना, रिलैक्सेशन का मतलब ब्लड वहाँ पे आना। तो एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो एट्रिया से ब्लड कहाँ पे आ जाएगा, वेंट्रिकल में आएगा। एट्रिया से ब्लड अगर वेंट्रिकल में आ रहा है और एट्रिया अगर कॉन्ट्रैक्ट करिए तो ये सारे के सारे जो इन्फीरियर वेना कावा की वॉल है, मतलब ओपनिंग है, उसको भी क्लोज होना पड़ेगा। जो पल्मोनरी वेंस है उसकी ओपनिंग को भी क्लोज होना पड़ेगा। जो ये है सुपीरियर वेना कावा है वो सब क्लोज नहीं, तो अगर एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ब्लड बाहर चला जाएगा ना, ठीक है। तो क्या होगा देखिए, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी ये कितना है, 0.1 सेकेंड का है। ब्लड कहाँ से कहाँ आएगा, ब्लड आएगा एट्रिया टू फ्रॉम, देखिए फ्रॉम एट्रिया टू वेंट्रिकल्स। अब बताइए मुझे क्या हो रहा है उस दौरान, उस दौरान ये दोनों वॉल्व, ये ए वी वॉल्व जो है वो तो ओपन रहेंगे ना, तो ए वी वॉल्व ओपन रहते हैं, ओपन रहते हैं, ठीक है ना, ओपन रहते हैं। लेकिन कौन-कौन से वॉल्व क्लोज रहेंगे, देखिए यहाँ पे वॉल्व कौन से क्लोज रहेंगे, जो आईवी इंफीरियर वेना कावा में है, मतलब यूस्टेचियन वॉल्व क्लोज हो जाएगा, और उसके बाद जो कोरोनरी साइनस में है वो है थिबेसियन वॉल्व। तो वॉल्व्स जितने भी हैं, यूस्टेचियन वॉल्व, देखिए मैं लिख रही हूँ यूस्टेचियन वॉल्व, ठीक है, थिबेसियन वॉल्व क्लोज्ड, ठीक है, ये सब क्या हो जाते हैं, क्लोज्ड हो जाते हैं। बाकी, बाकी मैंने आपको बताया कि ये जो सुपीरियर वेना कावा है और जो पल्मोनरी वेन्स है, इनमें वॉल्व तो नहीं है, तो ये कैसे क्लोज होंगे, इनकी ओपनिंग क्लोज होगी due to the contraction of atria. जो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगी, क्योंकि ये एट्रिया की एकदम दीवार के पास खुलते हैं, तो जैसे ही एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुई उनकी दीवार के संकुचन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से इनकी वॉल क्लोज हो जाती है। तो जो, अ, ओपनिंग है, opening of, we can say opening of superior vena cava and pulmonary veins closed due to contraction of, due to contraction of atria. यहाँ तक बात समझ में आ चुकी है। तो अब ब्लड कहाँ से कहाँ आ गया मुझे बताइए, ब्लड आ चुका है, ब्लड आ चुका है। अच्छा मुझे एक बात बताइए, हाँ ब्लड जो एट्रिया से स्टोल हुआ तो ब्लड कहाँ पे आ चुका है, एट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड आ चुका है। अच्छा जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो उस टाइम वेंट्रिकल क्या कर रहा है, वेंट्रिकल इस टाइम डायस्टोल में है, रिलैक्स तो कर रहा है ना। एट्रिया अगर कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो वेंट्रिकल इस टाइम रिलैक्स कर रहा है। तो हमें पता है कि पॉइंट वन सेकेंड में वेंट्रिकल अभी रिलैक्स कर रहा है। चलिए दूसरी चीज़ क्या होने जा रही है, यहाँ तक बात समझ में आई। दूसरी चीज़ अब क्या होगी, जैसे ही ब्लड, जैसे ही ब्लड वेंट्रिकल्स में आया, जैसे ही ब्लड वेंट्रिकल्स में आया, अब हम देखेंगे अगला जो चीज़ है ventricular contraction. Ventricular contraction, ventricular contraction में क्या होगा, कि जैसे ही ब्लड अब वेंट्रिकल में आएगा, ये ये कितना होता है, 0.3 सेकेंड का होता है। इसको हम वेंट्रिकुलर सिस्टोल क्या कह सकते हैं, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल या फिर वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, डीपोलराइजेशन कह सकते हैं इसको, ठीक है। अब जैसे ही ब्लड वेंट्रिकल में आएगा वहाँ पे ब्लड प्रेशर तो बढ़ेगा ना, ठीक है, ब्लड का प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज होगा। उस प्रेशर की वजह से उसमें जो पैपिलरी मसल थी, मेरी बात बहुत अच्छे से समझना है, पैपिलरी मसल और कॉल्यूमनी कार्नी कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू कर देंगी। जब पैपिलरी मसल और कॉल्यूमनी कार्नी कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो क्या होगा, जो कॉर्डी टेंडिनी है, जो कॉर्डी टेंडिनी कहाँ थी बताइए मुझे, मसल को वॉल्व से अटैच किए दोनों दोनों चैम्बर में, कॉर्डी टेंडिनी रिलैक्स करेगा। कॉर्डी टेंडिनी क्या होगा, रिलैक्स करेगा। और जैसे ही कॉर्डी टेंडिनी रिलैक्स किया, ठीक है, कॉर्डी टेंडिनी रिलैक्स किया, दोनों के दोनों वॉल्व बंद हो जाएंगे। कौन से वॉल्व, दोनों ए बी वॉल्व। जब दोनों ए बी वॉल्व बंद हो जाएंगे तो एक आवाज़ सुनाई देगी, उस आवाज़ को हम लोग कहते हैं लब, ठीक है, this is लब। और यही फर्स्ट हार्ट साउंड है, फर्स्ट हार्ट साउंड है, this is the first heart sound. बताइए first heart sound, first heart sound क्या इंडिकेट करता है? फिर से मेरी बात ध्यान से सुनना है। ब्लड आया एट्रिया से वेंट्रिकल में, और जब यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज हुआ तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू, उसकी मसल, उसके जो वॉल पे प्रेशर पड़ने लगा तो पैपिलरी मसल और ये सब कॉलमनी कॉर्नी कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो मुझे बताइए क्या होने जा रहा है। ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट किया तो ऑरिकल से ब्लड आया वेंट्रिकल में, और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड वेंट्रिकल से बाहर जाएगा ना, वेंट्रिकल, क्योंकि मैंने कहा कॉन्ट्रैक्शन का मतलब ब्लड वहाँ से चला जाना, रिलैक्सेशन का मतलब ब्लड वहाँ पे आना। जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड वेंट्रिकल से जब बाहर जाएगा तो कहाँ जाएगा, वेन्स ओर्टा में जाएगा ना, राइट वाले से जाएगा पल्मोनरी ओर्टा में और लेफ्ट वाले से जाएगा सिस्टमिक ओर्टा में। तो पल्मोनरी ओर्टा में क्या है, सेमिलुनर वॉल्व्स हैं, मतलब ये ओर्टा में तो सेमिलुनर वॉल्व हैं तो वो दोनों तो खुले रहेंगे क्योंकि ब्लड को जाना है हार्ट से बाहर, तो सेमिलुनर वॉल्व खुले रहेंगे। लेकिन वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो ब्लड वापस से वेंट्रिकल से ऑरिकल में ना चला जाए, इसलिए एवी वॉल्व का बंद होना जरूरी है। तो एवी वॉल्व मतलब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक है ना, एवी वॉल्व। तो होता क्या है, जैसे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी, मतलब पैपिलरी मसल और कॉलुमनी कॉर्नी कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो कॉर्डी टेंडनी रिलैक्स हो जाएगी। जब कॉर्डी टेंडनी रिलैक्स होगी, क्योंकि कॉर्डी टेंडनी ने क्या किया है, मसल्स को वॉल्व से जोड़ा है, जब कॉर्डी टेंडनी रिलैक्स करेगी तो फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा और फर्स्ट एवी वॉल्व जो है क्लोज हो जाएगा, फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा जिसको हम कहते हैं लब। तो लब फर्स्ट हार्ट साउंड है, कब प्रोड्यूस हुआ, due to closure of Due to closure of A V valve. Confuse नहीं है, ए फॉर एप्पल फर्स्ट, ठीक है ना, फर्स्ट। तो first heart sound produce due to the closure of A V valve. अब बताइए वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन क्या इंडिकेट करता है? वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन मतलब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, इसका मतलब ये है कि this is the, this is the beginning of ventricular diastole, ठीक है। अब वेंट्रिकुलर डायस्टोल शुरू होने जा रहा है, ठीक है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल शुरू होने जा रहा है। अब आप बताइए मुझे ब्लड कहाँ जा चुका है? जैसे ही वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया, जैसे ही वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया, ब्लड कहाँ से गया? आप देखिए वेंट्रिकल जब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट किया तो ब्लड आर्टरी से बाहर चला गया। अब जैसे ही ब्लड आर्टरी से बाहर गया तो मुझे बताइए कि वेंट्रिकल में प्रेशर कम हो गया ना, क्योंकि ब्लड वहाँ से चला गया। जब वेंट्रिकल में प्रेशर कम हो गया तो क्या होगा? अब वेंट्रिकल रिलैक्स करेगी ना, जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स करने जा रही है और ब्लड पल्मोनरी ओर्टा और सिस्टमिक ओर्टा में चला गया है, ठीक है, तो ब्लड उन आर्टरी से वापस से ना आए और तो वापस से ना आए, ठीक है ना, और वेंट्रिकल ने रिलैक्स किया, वैसे ही सेमी ल्यूनर वॉल्व बंद हो जाता है। सेमी ल्यूनर वॉल्व यहाँ है, इनमें आर्टरी में सेमी ल्यूनर वाल्व है ना, यहाँ पे देखिए कौन सी आर्टरी, सिस्टमिक आर्टरी और पल्मोनरी आर्टरी में। तो जब सिस्टमिक, तो हम लोग अगला टॉपिक देखते हैं ventricular diastole. Ventricular diastole, ventricular diastole क्या होता है? वेंट्रिकल जब रिलैक्स किया, वेंट्रिकल रिलैक्स किया तो वैसे ही क्या हुआ, सेमिलुनर वॉल्व बंद हो गया। तो सेमिलुनर वॉल्व क्या हुआ, क्लोज हुआ, क्लोजिंग ऑफ सेमिलुनर वॉल्व। और जब सेमिलुनर वॉल्व बंद हुआ तो यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ second heart sound, second heart sound. Second S, S से सेकेंड याद रखना, एस से सेकेंड और A for first, first heart sound due to the closure of A V valve and second heart sound due to the closure of S L V valve, S L V मतलब सेमी लूनर वॉल्व, ठीक है। तो सेकेंड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है? During the ventricular diastole, and first heart sound कब प्रोड्यूस होता है? During the ventricular systole. तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल और वेंट्रिकुलर डायस्टोल के दौरान जो हार्ट साउंड है वो प्रोड्यूस होते हैं। तो यहाँ तक बात अभी समझ में आई आपको? तो चलिए देखिए इवेंट्स कैसे कैसे होता है। हमने बताया दो हार्ट साउंड है, फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकेंड हार्ट साउंड। देखिए सब कुछ एकदम कोरिलेटेड है, आपको एकदम कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि मतलब आप अपने से इमेजिन करते जाएँगे, अपने से समझ में आता जाएगा। First, first heart sound due to the closure of, due to closure of, बताइए मुझे, एवी वॉल्व। एवी का मतलब ट्राइकस्पिड वॉल्व और bicuspid valve. Second heart sound due to closure of Due to closure of S L S L semilunar valve, ठीक है ना, semilunar valve, S for second, ठीक है। ये क्या है, दिस इज द लब और दिस इज द डप, डप, ठीक है। एल फॉर लाउडर, ये साउंड काफ़ी लाउडर होता है, और this is the dull, dull होता है। ये कैसा होता है, डल होता है। तो ये आपको, ये, ये जो होता है ये लाउडर है और काफ़ी लॉन्गर ड्यूरेशन का होता है, लॉन्गर ड्यूरेशन का होता है, और ये शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है, ये शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है। ये हाई पिच्ड होता है, ये हाई पिच्ड है और ये लो पिच्ड होता है। लॉन्गर, ये से longer, louder and low pitched, इस तरीके से आप समझ सकते हैं इसको। तो देखिए <clears throat> कैसे कैसे हुआ ये इवेंट्स, आप इसको समझ, समझना, सॉरी जो लो, लो पिच्ड है, जो, हाँ ये जो लाउडर है वो लो पिच्ड है और जो डप है वो हाई पिच्ड होता है। तो ये है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड दो है, फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड। हालांकि और भी हार्ट साउंड होते हैं, थर्ड फोर्थ, लेकिन अब जैसे आप ये समझिए कि थर्ड हार्ट साउंड क्या होता है, जब एट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड आता है ना, जैसे आप बाल्टी में पानी भरते हैं, नल से आता है तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ एक खरखराहट की आवाज़ आती है, वैसे ही जब एट्रिया से ब्लड वेंट्रिकल में आता है तो जैसे पानी भरने की आवाज़ होती है, उसी को हम कहते हैं थर्ड हार्ट साउंड। और फोर्थ हार्ट साउंड किसको कहते हैं, जब ब्लड बॉडी पार्ट से और लंग से एट्रिया में आता है तो उसको हम फोर्थ हार्ट साउंड कहते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आवाज़ आती है तो उसको हम ज़्यादा नहीं समझेंगे, अभी हमको बस इतना ही समझना है। तो बताइए फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस हुआ, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया, आप इमेजिन करिए वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया तो पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं, कॉर्डी टेंडिनी रिलैक्स करेंगी, है ना, तो एवी वॉल्व बंद हो जाएगा। सेकेंड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस किया, जब वेंट्रिकल रिलैक्स किया। जब वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो क्या होगा, ब्लड, ब्लड, मतलब चला चु-, जा चुका है पल्मोनरी आर्टरी और सिस्टमिक आर्टरी में, तो सेमिलुनर वाल्व बंद हो जाता है, जिसकी वजह से सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। ओके, यहाँ तक हो गया। अब हमने बताया, हमने बताया कि एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल सिस्टोल कितना है, कितने का है, 0.1 सेकेंड का, और एट्रियल डायस्टोल कितना है, 0.8 सेकेंड का, ठीक है। तो इसको आप कैसे निकालेंगे, इसको निकालने के लिए आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। आपको ध्यान ऐसे देना है कि जो एट्रियल सिस्टोल है, एट्रियल सिस्टोल हमने अभी आपको बताया कि एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल सिस्टोल कितना है, 0.1 सेकेंड, ठीक है। एट्रियल सिस्टोल जीरो, 0.1 सेकेंड का है, ठीक है। अब हम एट्रियल डायस्टोल कैसे निकालेंगे, एट्रियल डायस्टोल निकालने के लिए हमने देखा, अच्छा चलिए आप, हमने आपको एक चीज़ बता देना, एक हम घड़ी जैसा ऐसा स्ट्रक्चर बना रहे हैं, आप इसको समझने की कोशिश करना, ठीक है। जैसे समझिए कि एक टाइम कैसे, ये है एट्रिया, ये है एट्रिया और ये है वेंट्रिकल्स, ठीक है, ये है वेंट्रिकल।
अब एट्रिया, मैंने यहाँ पे टाइम सेट करना है, one zero point one second, ठीक है, और ये हो गया ज़ीरो पॉइंट टू, ऐसे टाइम सेट कर देना है, ज़ीरो पॉइंट थ्री, ठीक है, zero point four, zero point five, zero point six, zero point seven and zero point eight, आठ सेकेंड की बात है। चलिए देखिए इसको हम कैसे निकालते हैं। एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन, यहाँ पे एट्रिया क्या है, सिस्टोल, पॉइंट वन सेकेंड है इसका। जब एट्रिया सिस्टोल करी, बाकी सारे टाइम एट्रिया क्या कर रही है, रिलैक्स कर रही है, तो atria diastole, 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 diastole. अच्छा बताइए, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रही है तो उस टाइम तो वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा ना, तो एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट कर रही है तो वेंट्रिकल क्या कर रहा है, रिलैक्स कर रहा है, तो वेंट्रिकल यहाँ पे डायस्टोल स्टेज में होगा, ठीक है। जब एट्रिया रिलैक्स कर रही है, जब एट्रिया रिलैक्स, तो यहाँ से वेंट्रिकुलर का सिस्टोल स्टार्ट हुआ, ठीक है, और वेंट्रिकल कितने कितने टाइम सिस्टोल स्टेज में रहता है, पॉइंट थ्री सेकेंड, ठीक है, पॉइंट। इसके बाद यहाँ पे भी ये वेंट्रिकल जो है वो डायस्टोल स्टेज में है, तो क्योंकि वेंट्रिकल वेंट्रिकल कितने टाइम रिलैक्स कर रहा है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो वेंट्रिकल का जो डायस्टोल है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड है, वेंट्रिकल का सिस्टोल है ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड, दोनों मिला के कितना हुआ, एट। अच्छा, एट्रिया का सिस्टोल कितना का है, ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड, और एट्रिया का डायस्टोल कितने का है, ज़ीरो पॉइंट सेवन सेकेंड, ठीक है। अच्छा बताइए, ये चार ऐसे हैं, ये चार ऐसे हैं जो जिसमें चारों चैम्बर साथ में रिलैक्स कर रहे हैं, मतलब सारे चारों के चारों, एट्रिया वाला चैम्बर भी और वेंट्रिकल वाला भी, समझ में आ रहा है। ये चार ऐसे हैं जो साथ में रिलैक्स कर रहे हैं, इसी को हम कहते हैं ज्वाइंट डायस्टोल। ज्वाइंट नहीं, देखिए यहाँ पे कभी कोई कोई रिलैक्स कर रहा है तो कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, कोई रिलैक्स कर रहा है तो कोई कॉन्ट्रैक्ट, कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, कोई रिलैक्स, ऐसा एक ही जगह हुआ है कि जब चारों के चारों क्या है रिलैक्स स्टेट में, इसको हम क्या कहते हैं, ज्वाइंट डायस्टोल कहते हैं ना, joint diastole. Are you getting this? ठीक है, तो this is the joint diastole. अब ये ज्वाइंट डायस्टोल कितने का है, ज़ीरो पॉइंट फोर सेकेंड का। अच्छा चलिए, हमने बताया कि वेंट्रिकुलर सिस्टोल कितने का है, ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड का है ना, zero point three second. Ventricle diastole कैसे निकाल सकते हैं आप, इसको ऐसे निकाल सकते हैं, वेंट्रिकल कब रिलैक्स कर रहा है, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है और जब ज्वाइंट डायस्टोल है तब भी तो वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है। वेंट्रिकल का डायस्टोल निकालने के लिए आप ऐसे निकाल सकते हैं कि जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है और जब चारों चैम्बर रिलैक्स कर रहे हैं तब वेंट्रिकल भी रिलैक्स कर रहा है। तो 0.1 प्लस 0.4 तो ये निकल गया वेंट्रिकल का डायस्टोल। अच्छा, एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन पॉइंट वन सेकेंड का है। एट्रिया का डायस्टोल मतलब एट्रिया का डायस्टोल, हम एट्रिया कब कब रिलैक्स कर रही है बताइए मुझे? जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। इसको निकालने के लिए हम ऐसे भी निकालें, वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्ट अब जो, जो, और जब जॉइंट डायस्टोल, जब सारे के सारे चैम्बर रिलैक्स कर रहे हैं तो उस टाइम भी तो एट्रिया रिलैक्स कर रही है। तो वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन थ्री सेकेंड का है और जॉइंट डायस्टोल कितना है, पॉइंट फोर सेकेंड का। तो ये आ गया पॉइंट सेवन सेकेंड। तो इस तरीके से ये है Cardiac cycle. तो Cardiac cycle का मतलब जब सारे के सारे सारे के सारे जो इवेंट पॉइंट वन सेकेंड के, सॉरी पॉइंट एट सेकेंड में जो भी हार्ट के अंदर जो कुछ भी चेंजेस आने जा रहा है उसको हम लोग कहते हैं Cardiac cycle. ओके, तो Cardiac cycle का मतलब वो टाइम ड्यूरेशन एक बीट के दौरान पॉइंट वन सेकेंड में जितनी भी चेंजेस आने जा रही हैं उसको हम कहेंगे Cardiac cycle. तो यहाँ तक बात क्लियर हो चुकी है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। आगे हम लोग पढ़ेंगे, आगे हम लोग पढ़ेंगे जो भी बचे हुए टॉपिक हैं उसको कवर करेंगे। Thank you.